लो जागिश्वनात भगवान की जय पानकपुर में महादिव जी श्रयम्भू है ये श्रयम प्रगठ हुए है यही मगवे कर गए दंडग बन स्री राम यहीं स्रंभू पूजन कियो और लीनो विस्राम त्रेता युग में भगवान राम चंद्र जी जब बन के लिए प्रस्थान किये तो यहां से होते हुए दंडग बन के लिए गए तो यहां पर भगवान स्री राम चंद्र जी ने संकर जी का पूजन किया एवं रात्री में विस्राम होने के बाद दंडग बन के लिए प्रस् यहां इस मंद्र को बने करीब 400 वर्स हो रहे हैं 1668 में भगवान शिव जी का यहां प्रादर भाव हुआ जिन्दागो जी राव बाला जी राव चांद वर कर द्वारा मंद्र का निर्मान किया गया उन्हें भगवान स्वपन संकर जी ने स्वपन दे करके बताया कि मैं यहां हो और मंद्र का निर्मान यहीं होना चाहिए अम्रत कुंड नाम से जर्ना है जिसमें के मरती नाम की बच्ची डूप करके खत्म हो गए थे जिसे भगवान शिव के समक्ष रखा गया एवं नमस्षवा का भजन 24 घंटे किया गया जिसमें 8 घंटे में ही बच्ची जीवित ह जो करके जल की एक्षा प्रगट की तब लोगों ने उसे जल पिलाया इसलिए सम्रत कुंड का नाम इमर्ती कुंड पड़ा यहां पर लोगों की बहुत बड़ी आज्थां जुड़ी हुई है बहुत दूर दूर से लोग यहां आते हैं जल चड़ाते हैं अपनी मन्नत हैं पूर्ण करते हैं और मन्नत हेतु यहां हाथे भी लगाए जाते हैं पीछे हाथा लगाने का मन्नत ले करके एवं लोटाने के लिए भगवान स्यून की मनुकाम न पूर्ण करते हैं तब हाथे लोटाए जाते हैं और यहां बहुत बड़ा मेला भरता है जिसमें स्वम्वत अमावश्या बसंत पंच्वी महाशिवरात्री के मेले यहां विशेश भरेद भरते हैं देखने यो गेवं भगवान शिवजी उनकी सभी की मरू कामना कूं करते हैं